दोस्तों फैनल चुके हैं मुबाइल फोन के स्क्रीम पतौप से रिक्वेस्ट करूँगा सुरू से लेकर आन तक इस विलोग देखिए वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक और शेयर जरू करेगा दोस्तों आज मैं बात के नवला हूँ ऐसे डिजिटल लेंडिंग प्लाटफोर्म एप के बारे में जिसके मदद से आप घर बेटे इस्टेंड क्रेट लाइन ले सकते हैं दोस्तों आपर सबसे बड़ा समस्या ये आती है हमारे कुछ ऐसे ओडियंस है जो अधार पैन के बेस पे ही लोन लेना चाहते हैं दोस्तों अगर आप आपके पास कोई बैंक के स्टेटमेंट नहीं है इनकम प्रूफ के तोर पे ITR फाइल करने के लिए कोई फाइल नहीं करते हैं कोई बिजनेस नहीं करते हैं तो ऐसे कंडिशन में आप इस अफ्लिकेशन से लोन ले सकते हैं वो भी सिर्फ वो सिर्फ अधार पैन के बेस पे यानि KYC डॉक्मेंट को उपर आप घर बैटे क्रेट लाइन ले सकते हैं यहाँ पर दोस्तों फंड़ा क्या है कि आपको मिलता है 5 लाख रुपए का क्रेट लाइन जैसा कि आप देख सकते हैं इस इंटरेस आपको जो यहाँ पर दोस्तों लगेगा 9.99% से स्टार्ट अप होती है सबसे अच्छी बात यहाँ पर दोस्तों यह कि इस इस लिमिट का आप कभी भी कहीं भी इस्तमाल तो करी सकते हैं साथ जब भी आप इस्तमाल करेंगे इस लिमिट का तभी तक आपका यहाँ पर ब्याज या फिर इंटरेस चार्ज लगने वाली है अगर इस्तमाल नहीं करते इस लिमिट का तो कोई भी इंटरेस चार्ज भी नहीं देना होगा एक तरस आपको यहाँ पर दूस्तो क्रेट लाइन मिलता है तो यह भी आप प्रिवो अप्लिकेशन के तरफ से निकल के आ रही है जिसमें की पाच लाग रुपे तक क्रेट लाइन आपको मिलता है यहाँ पर दूस्तो क्रेट लाइन मिलने वाली है जैसे कि आप यहाँ पर दूस्तो किये जाएंगे वो भी ओनलाइन अप्लिकेशन के माधियन से ही जैसे कि देख सकते हैं अधार कार्ड के पैन कार्ड डिटेल आपको यहाँ पर देना होगा ध्यान रखें आपके अधार कार्ड में मोबाइल नमबर लिंक होना चाहिए और उससे आप यहाँ पर इंस्टेंट क्यवाइसी करके आप आगे प्रोसेस बड़े असानी से कर पाएंगी और एक आपको यहाँ पर दूस्तो सेल्फी भी देनी बढ़ती है यहाँ पर दोस्तो साप साप समझ में यह आता है कि great line मिल रहा है अगर आप उसके इस्तमाल करते हैं तबी तक आपका interest चार्ड लगता है अगर आप उससे लंबे समय के लिए लोन लेना चाहते हैं या फिर और भी चीज परसनल यूज के लिए आप यहाँ पर great line ले सकते हैं तो कुछ इस तरह से आपके सामने आप उस तो great line का कुछ दिखेगा application के dashboard में कि आप किसी चीज के लिए loan लेना चाहते हैं यहाँ पर सबसे पहले क्या करना होता है मैं आपको वो भी पता देता हूँ आपके application को जैसे अपने phone में install करते हैं तो 4 step में आपके application यहाँ पर ठकाइदा complete हो जाती है सबसे पहले आपको यहाँ पर basic detail इंटर करना होता है उसके बाद complete करना होता है KYC detail अगर आपको यहाँ पर approval मिल जाती है तो जिस भी bank account में loan amount आप लेना चौहते हैं आपको यहाँ पर e-mandate match process भी complete कराने बढ़ती है जिस भी bank account में आप transfer करते हैं उसके बाद withdrawal fund कर सकते हैं जो भी आपको यहाँ पर approval मिल लेगा तो दोस्तों यह आपको जो भी loan मिल रहा है RBI registered से ही मिल रहा है और एक NBFC company से मिल रहा है यहाँ पर NBFC company का नाम भी दोस्तों यहाँ पर mention है credit sign के नम से यहाँ पर जब आप यहाँ से इस application से loan लेंगे तो आपके civil में भी credit sign के नम से दोस्तों दिखाई देगा बहुत बड़े NBFC company है RBI registered है जैसे कि आप यहाँ पर screen के सामने देख सकते हैं तो दोस्तों यह application बिल्कुल fake नहीं है मैं जिस application के बारे में दोस्तों यहाँ पर हम बात कर रहे हैं वो है Prevo यहाँ पर Google Play Store के अंदर में हूँ और मैं आपको यहाँ पर simply कुछ इस तरह से search करना है ठीक है आपको Prevo search करना है sorry यहाँ पर spelling mistake हो गया शोली कोई बात नहीं Prevo loan application यह application जो आपको Google Play Store को पर देखने को मिल जाएंगे बहुत दी बड़ी application है किसी तरह कोई interest charges नहीं है तब तक जब आप तक आप इसे application का limit का इस्तमाल नहीं करते है limit यूज कर रहे हैं तो आपका interest लगेगा limit यूज नहीं कर रहे हैं तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है rating के यहाँ पर दोस्तों बात किया जाएं तो 4.3 के साथ application यह rate करे हैं right side में देख सकते हैं दस लाग सूपर application को download कर लिया गया है दोस्तों आपको यहाँ पर बता दे भले यह दोस्तों अधार पैन के base पर यानि अधार पैन के base पर loan मिल रहा है KYC document को पर loan आपको मिल रहा है तो ऐसे आप समझ लिजए कि यहाँ पर civil score कम से कम आपका 720 at least होना ही चाहिए साप सुतरा दोस्तों आपका account होना चाहिए किस तरह कोई default account आपकी नहीं होनी चाहिए civil में ठीक है अगर यह सब कुछ clear है तो ही आपको यहाँ पर loan की limits मिलेगे चीजे मेंने यहाँ तक दोस्तों clear कर दिया किस तरह से काम कर दिया अब यहाँ पर थोड़ा सा detail में हम दोस्तों बात कर लेते हैं कौन सी यह company और किस सी company है आप देख सकते हैं किस तिसू sign on finance जो की private limited company है बगाएदा आप यहाँ पर देख सकते हैं credit sign on India के नाम से भी दोस्तों जाना जाता है जो की RBI registered है तो प्रीबो application एक तरह से credit line application जो की आपको यहाँ पर limit provide कराई जाती है credit sign on India के तरफ से जैसे कि आप देख सकते हैं एक तरह से pay letter वाले services से आपको मिल रहे हैं हलागे 5 लाग रुपे तक का loan ले सकते हैं EMI में भी आप convert कर सकते हैं यहाँ पर 9.99% से start up होती है और maximum आपको लगभग 49-40% per annum interest charges दिखाई देगा ठीक है कुछ इस तरह से किसकरा कोई hidden charges यहाँ पर दूस्तों नहीं है 100% online process दूस्तों किये जाते हैं बाँवी जीजें यहाँ पर start होता है 20,000 से लेकर 5 लाग रुपे तक का loan और साथ साथ 3 मुईनों से लेकर 60 मुईनों का समय मिल जाता लोन बुक्तान करने के लिए प्रोसेसें फिर वही रहना वाला है 1% से लेकर 3% तक इंट्रेस्ट में आपको बताई दिया है 99.99% से स्टार्ट अप होती है मैक्समूं 49-40% पर रेनम यहाँ पर चार्ट लगने वाला है बाकिस अप्लिकेशन के अंदर मैंने लोन अपलाई करने का पूरा प्रोसस बताया हुआ है किस तरह से अप्लिकेशन के अंदर सारे प्रोसस कंप्लीट करना है किस तरह से बेसिक डीडेल फिलप करने है प्रोफाइल कंप्लीट करना है क्या वाई से प्रोसस कंप्लीट करने के बाद आपको यहाँ पर अगर आप खूबल मिलता है तो आप अगर आप overdue करते हैं late payment करते हैं तो आप दोस्तों कुछ इस तरह से overdue interest charge यहाँ पर दोस्तों इन्होंने आप बता रखा है यहाँ पर साथ साथ यह भी देख लिए full repayment याने full prepayment charges भी आप देख सकते हैं outstanding amount के साथ tax plus charge लगेगा 5% ठीक है तो चीज़े कुछ इस तरह से यहाँ पर दोस्तों देखने को मिलेगा lhbd के आप दोस्तों बात किया जाए कि किसको loan मिलेगा किसको loan नहीं मिलेगा तो आप यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं 21 साल से लेकर 17 साल की बीच आपकी उमर होनी चाहिए monthly income का source होना चाहिए salary professional यहाँ पर self-employed donor category में application यह काम करेगी trans union के अंदर में आपकर civil score होगा वो 700 at least होनी चाहिए मैंने आपको पताया था 720 अगर आप इस तरह को fulfill करते हैं तो definitely आपको यहाँ पर जोस्तों limit मिल सकता है और साथ साथ यहाँ पर documentation की बात किया जाए तो pen card अधार card और excel भी आपको देना होगा जब आप application के अंदर loan के लिए apply करेंगे बागी चीज़े आप यहाँ पर इस preview दुबारा जो भी आपको instant line of freight मिल रहा है आप किसी चीज़ के लिए भी आप इस्तमाल कर सकते हैं पकाता है इनके आप official website के तरफ जा सकते हैं और इनके parent company की detail भी दुस्ते हाँ पर mention किया गया है अधिक जनकारे के लिए आप इनके official email और यह नंबर से आप बातचित भी कर सकते पकाता है तो आप देख सकते हैं जब भी कोई register company होती है तो complete address के साथ भी दुस्तों mention किया जाता है तो यह होता है का आरवे रेजिस्टर का पहचान आरवे रेजिस्टर अपरोव होने का पहचान दोस्तों यह है पीवों स्टेंट रेड लाइन अप्लिकेशन मैंने इस application के अंदर में loan apply करने का process बताया हुआ है तो दोस्तों उस वीडियो को देखने के लिए को description पार्ट में link मिली जाएगी एक बाद दोस्तों जोरू check out आप कर लिजेगा तो दोस्तों मिलते हैं वीडियो में आचके वीडियो में बस इतना ही दोस्तों जाते जाते आपको इतना बता दे 15-20 ऐसे आपके प्रोफाइल के उपर तो दोस्तों मिलते हैं वीडियो में आचके वीडियो में इतना ही दोस्तों तब तक लिए good bye and take care दोस्तों